हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Yatharth Hindi education classes पर। तो हमेशा की तरह आज फिर से आपके लिए लेके आई हूँ हिंदी साहित्य के कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न, जो कि हिंदी टीजीटी पीजीटी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। और उत्तराखंड में जो है अब बहुत ही जल्दी निकलने वाले हैं टीजीटी के फॉर्म, एलटी सहायक शिक्षक के फॉर्म आने वाले हैं। विज्ञप्ति इसकी बहुत जल्दी ही प्रकाशित होगी और आयोग के द्वारा अभी विज्ञप्ति की तिथि और जो है एग्ज़ाम की तिथि तो घोषित कर दी गई है, मतलब कि दे दी गई है परीक्षा कैलेंडर में। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि वो मैंने उसके बारे में भी एक वीडियो डाली है जिसमें आपको पता चलेगा कि विज्ञप्ति कब तक निकलनी है और कब तक जो है इसके एग्ज़ाम होने हैं। मार्च के आसपास, मार्च के आसपास कहीं इसका एग्ज़ाम होना है एलटी का। इसके अतिरिक्त भी अन्य फॉर्म भी इसके अन्य पोस्ट भी निकली हुई हैं समूह की। तो ये तो पक्का है कि एलटी की फॉर्म निकलेंगे ही, क्योंकि आयोग को इसका अध्याचन मिल चुका है फॉर्म के लिए, ठीक है। तो इसलिए आप अपनी तैयारी में जुट जाइए। तो चलिए हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आज का कि यही सच है, यही सच है कहानी पर कौन सी फिल्म बनी। कहानी का नाम है यही सच और आप यही सच है और आपको बताना है इस पर कौन सी फिल्म बनी। तो यही सच है, यह कहानी किसकी है? यह कहानी है मन्नू भंडारी की, ठीक है। यही सच है जो कहानी है यह मन्नू भंडारी की कहानी है और आपको बताना है कि इसमें एक फिल्म बनी थी, तो कौन सी फिल्म बनी थी। ऑप्शन में है ट्रेन टू पाकिस्तान, हीर रांझा, रजनीगंधा, गदर एक प्रेम कथा। बताना है आपको इनमें से कौन सी जो कहानी, जो फिल्म थी वह यही सच है पर बनी थी। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है रजनीगंधा, ठीक है। जो यही सच है कहानी है इस पर फिल्म बनी थी रजनीगंधा। अगला क्वेश्चन है उत्कर्ष शब्द का विलोम है। उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होगा? तो उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द बताना है। ऑप्शन है अपकर्ष, विकास, उन्नति और प्रगति। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, अ है अपकर्ष। जो उत्कर्ष शब्द है इसका विलोम होता है अपकर्ष। अगला क्वेश्चन है निम्न में कौन सा शब्द अशुद्ध है? अशुद्ध शब्द को आपको बताना है, ठीक है। यह है व्यापारिक, सामाजिक, व्यवहारिक, सांसारिक। तो अशुद्ध बताना है कौन सा गलत है, मतलब कि इस तरीके से नहीं लिखा जाना चाहिए। अब देखिए, वैसे तो हमें ये सब आसान ही लगते हैं, लेकिन जब हमारे पास सारे ऑप्शन एक जैसे होते हैं तो प्रायः कन्फ्यूजन की स्थिति बन जाती है कि इसमें कौन सा सही होगा। अभी आप देख रहे होंगे तो आपको सभी शब्द सही लग रहे होंगे, व्यापारिक भी, सामाजिक भी, व्यवहारिक भी और सांसारिक भी, ठीक है। तो इसमें जो गलत आंसर है आपको अशुद्ध बताना है, अशुद्ध। तो इसमें जो अशुद्ध है वह है व्यवहारिक, क्योंकि व्यवहारिक नहीं होता है। इसका शुद्ध रूप क्या होता है? व्यावहारिक होता है, व्यावहारिक, ठीक है। इसका जो शुद्ध रूप होता है वह क्या होता है? व्यावहारिक। तो इसलिए ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, ऋतुराज का कविता संग्रह है। ऋतुराज का कविता संग्रह इनमें से कौन सा है? ऑप्शन में है ईमानदार दुनिया के लिए, आशा नाम नदी, उठे गुमड़े नीले, आवाज़ अलग अलग है। तो ऋतुराज का इसमें कौन सा कविता संग्रह है ये आपको बताना है। और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है आशा आशा नाम नदी। ऑप्शन बी आशा नाम नदी जो है वह ऋतुराज का कविता संग्रह है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश को कौन सी भाषा कहा गया है? इसमें से अपभ्रंश को कौन सी भाषा कहा गया है? तो अपभ्रंश को एक तो पहले आपको पता ही होगा कि भाषा का विकास क्रम किस प्रकार है, किस प्रकार भाषा का विकास क्रम है। पहले थी संस्कृत, संस्कृत फिर आई पाली, फिर आई प्राकृत, उसके बाद आई अपभ्रंश और फिर आती है हिंदी। ठीक है, ये हमारी जो भाषा है इसका विकास क्रम है। तो आदि जननी क्या है इसकी भाषा की? संस्कृत है। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी। और क्वेश्चन आपको कभी इस प्रकार भी पूछ लिया जाएगा कि जो हिंदी भाषा है यह किस भाषा से विकसित हुई है, तो यह अपभ्रंश से, अपभ्रंश का ही जो रूप है वह हिंदी में कन्वर्ट हुआ है। मतलब अपभ्रंश से, हिंदी से पहले कौन सी भाषा का क्रम है? अपभ्रंश। ऐसे भी क्वेश्चन हो सकता है कि हिंदी भाषा के क्रम में हिंदी से पहले कौन सी भाषा आती है, और ये ऑप्शन दे दिए जाएंगे तो कौन सी भाषा आती है? अपभ्रंश। या फिर हिंदी किस भाषा का रूप है, मतलब अगला विकसित रूप है, तो वह किसका है? अपभ्रंश का है। ठीक है, तो अभी देखिए हमें क्या देखना है कि अपभ्रंश को कौन सी भाषा कहा गया है, इसमें से कौन सी भाषा गया है? उकारांत, उकार, उकार बहुला, ओकार बहुला, मात्रात्मक या क्रियात्मक। अपभ्रंश को कौन सी भाषा कहा गया है? तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है उकार बहुला। अपभ्रंश को उकार बहुला भाषा कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास को वेद, वेदांग, दर्शन, इतिहास, पुराण आदि में किसने प्रवीण किया? तुलसी को वेद, वेदांग, दर्शन, इतिहास, पुराण आदि में किसने प्रवीण किया, मतलब कि निपुण किया? तो ऑप्शन है रामानंद, नरहरिदास, शेष सनातन, रत्नावली। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है शेष सनातन। तुलसी को वेद, वेदांग, दर्शन, इतिहास, पुराण आदि में जो प्रवीण करने वाले थे वो थे Shesh Sanatan. Option C right answer. अगला क्वेश्चन है, सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की चाह के लिए प्रयुक्त शब्द का चयन कीजिए। ये एक शब्द वाला जो होता है ना आंसर की, इसे क्या कहते हैं? जो सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की चाह होती है उसे क्या कहते हैं? इसके लिए एक शब्द बताना है और इसके लिए एक शब्द है ऐषणा।
और इसके लिए ए इसके लिए राइट आंसर है। सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की जो चाह होती है उसे कहा जाता है ऐषणा। अगला क्वेश्चन है, राम भक्ति काव्य में तुलसी से बाहर जो कुछ भी है वह निस्तेज है, निष्प्रभ है। तुलसीदास के लिए यह कथन किसने कहा? तो तुलसीदास के लिए यह कथन किसके द्वारा प्रयुक्त कहा किया गया है कि राम भक्ति काव्य में तुलसी से बाहर जो कुछ भी है वह निस्तेज है, निष्प्रभ है। यह कथन किसका है? शुक्ल जी का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, बच्चन का या डॉक्टर नगेंद्र का? तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, डॉक्टर बच्चन ने यह कहा है। ऑप्शन सी राइट आंसर है कि राम भक्ति काव्य में तुलसी से बाहर जो कुछ भी है वह निस्तेज है और निष्प्रभ है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, यह कथन है बच्चन जी का। अगला क्वेश्चन है, वे मान, मानसिक तत्व जिन्हें प्रयास करने पर चेतन में लाया जाता है उसे कहते हैं। तो वे मानसिक तत्व जिन्हें प्रयास करने पर चेतन में लाया जाता है उसे क्या कहते हैं? मानसिक जो कि हमारे माइंड से रिलेटेड होते हैं, जिन्हें प्रयास करने पर चेतन पर यानी कि हम अपने कॉन्शियस माइंड में जब हम उसे लाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? एक होता है सबकॉन्शियस, एक होता है कॉन्शियस, एक होता है अनकॉन्शियस, ठीक है। तो अनकॉन्शियस में वो चीज़ें होती हैं जिन्हें हम भूल जाते हैं। अब हम उस चीज़ को जब याद करके चेतन मन में, मतलब अचेतन मन हुआ, तो अचेतन मन से जब हम चेतन मन में लाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, वे मानसिक तत्व जिनको हम प्रयास करने पर चेतन मन बुलाते हैं, मतलब कि जिससे कि हम जब हम उसको जानते हैं तो उसे चेतन मन कहा जाता है। जब वो हमारे दिमाग में होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? अवचेतन मन कहते हैं, चेतन मन कहते हैं, अर्धचेतन मन कहते हैं या अवचेतन मन कहते हैं। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, उसे कहा जाता है चेतन मन। जब हम उसे चेतन में लाते हैं, ठीक है, प्रयास करने पर हम जब उसे चेतन में लाते हैं, मतलब कि हमें जब उसके बारे में पता होता है तो उस समय का हमारा जो मन कहलाता है वह चेतन मन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर व पूर्व के मध्य की दिशा होगी। उत्तर व पूर्व के मध्य, उत्तर दिशा और पूर्व दिशा के मध्य की जो दिशा, मतलब कि बीच में जो दिशा होती है उसे क्या कहते हैं? आयव्य कहते हैं, ईशान कहते हैं, पूर्व कहते हैं या फिर दक्षिण कहते हैं। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है ईशान। ईशान कहते हैं जो उत्तर और पूर्व के मध्य की जो दिशा होती है, उत्तर व पूर्व के मध्य की जो दिशा होती है उसे कहते हैं ईशान। अगला क्वेश्चन है, रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम है। रचनाकाल की दृष्टि से इन रचनाओं का अनुक्रम बताना है कि पहले कौन सी रचना है, फिर कौन सी है और फिर कौन सी है। दोहा कोश है, श्रावकाचार है, संदेश रासक है और कीर्तिलता है। तो ये आपके ऑप्शन आपको दिए गए हैं, हम सीधे इसमें राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो रचनाकाल की दृष्टि से जो कृतियों का सही क्रम है वह ऑप्शन ए है। पहले दोहा कोश थी, रचनाकाल, संदेश रासक और कीर्तिलता, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है और दोहा को सरहपा की रचना है, श्रावकाचार्य देवसेन की है, संदेश रासक अब्दुल रहमान की है और कीर्तिलता जो है ये किसकी है? विद्यापति की रचना। अगला क्वेश्चन है, बौद्धगान और दोहा का संपादन किसने किया? जो रचना बौद्धगान और दोहा है इसका संपादन किसने किया है बताना है। ऑप्शन है राहुल सांकृत्यायन, सूर्यकांत शास्त्री, प्रबोध चंद्र बागची या हरप्रसाद शास्त्री। तो बौद्धगान और दोहा रचना के संपादक का नाम बताना है और इसका संपादन किया है। इसके लिए right answer option C D है, हरप्रसाद शास्त्री ने बौद्धगान और दोहा का संपादन किया है। अवनत युग्म का अर्थ है, अवनत का अवनत का जो अर्थ है वो बताना है कि अवनत का अर्थ क्या होता है। तो इसके लिए राइट आंसर बताना है। ऑप्शन है उन्नत, उत्कर्ष, उच्च या नत। तो अवनत का अर्थ है उन्नत। ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, काल के अनुसार निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम बताइए। सही अनुक्रम कालक्रम के अनुसार बताना है और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है पौमचर्यु, खुमार रासो, बीसलदेव रासो और चंदन बाला रास। तो पौमचर्यु के रचयिता हैं स्वयंभू, खुमार रासो के रचयिता हैं दलपति विजय और बीसलदेव रासो के रचयिता है नरपति निहाल, चंदन बाला रास के रचयिता हैं आसगु। अगला क्वेश्चन है, कबीर की अपेक्षा खुसरो की ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक था। कबीर की अपेक्षा खुसरो का जो ध्यान था, खुसरो का ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक था। यह कथन किसका है? ऑप्शन है जॉर्ज ग्रियर्सन का, मिश्र बंधु का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का या शुक्ल जी का। आपको राइट आंसर बताना है। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, रामचंद्र शुक्ल जी का यह कथन है कि कबीर की अपेक्षा खुसरो का ध्यान बोलचाल की भाषा की ओर अधिक था। अगला क्वेश्चन है कि किस समीक्षक ने विद्यापति की पदावली को जीव और परमात्मा के संबंध का रूपक माना है? कौन समीक्षक हैं जिन्होंने विद्यापति की पदावली को जीव और परमात्मा के संबंध का रूपक माना है? ऑप्शन है हर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, आनंद कुमार स्वामी ने, शिव प्रसाद सिंह ने या राम वृक्ष बेनीपुरी ने। कौन सा समीक्षक है जिसने विद्यापति की पदावली को जीव और परमात्मा, जीव और परमात्मा के संबंध का रूपक माना है? तो कौन है वह समीक्षक जिन्होंने विद्यापति की पदावली को जीव और परमात्मा की संबंध का रूपक बनाया माना है? ऑप्शन है और राइट आंसर बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है रामवृक्ष बेनीपुरी। तो रामवृक्ष बेनीपुरी ने विद्यापति की पदावली को जीव और परमात्मा के संबंध का रूपक माना है। अगला क्वेश्चन है, जाहि दीन न नेह करो कृपा मर्दन मयन, पंक्ति में कृपा मर्दन शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो जाहि दीन न नेह करो कृपा मर्दन मयन पंक्ति में कृपा मर्दन शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन है राम के लिए, विष्णु के लिए, कामदेव के लिए या शिव के लिए। राइट आंसर ऑप्शन डी है शिव के लिए।
अगला क्वेश्चन है, सजन सकारे जाएँगे, नैन मरेंगे रोए, उक्ति किसकी है? यह एक कथन है, आपको बताना है किसके द्वारा यह कथन कहा गया है। सजन सकारे जाएँगे, नैन मरेंगे रोए, यह उक्ति किसके द्वारा कही गई है? ऑप्शन है अमीर खुसरो, कबीरदास, रहीम और दादू दयाल। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, अमीर खुसरो का यह कथन है, यह पंक्ति है कि सजन सकारे जाएँगे, नैन मरेंगे रोए। अगला क्वेश्चन है, डिंगल कवियों की वीर गाथाएँ, निर्गुणिया निर्गुणिया संतों की वाणियाँ, कृष्ण भक्ति, भक्त या रागानुमा भक्ति मार्ग के साधकों के पद, राम भक्ति या वैधि भक्ति मार्ग के उपासकों की कविताएँ, सूफी साधना से पुष्ट मुसलमान कवियों की तथा ऐतिहासिक हिंदू कवियों के रामांश और रीति काव्य, ये छहों धाराएँ अपभ्रंश कविता का स्वाभाविक विकास है। यह कथन किसका है? यह कथन किसका है यह बताना है। ऑप्शन बी राइट आंसर है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का यह कथन है। अगला क्वेश्चन है, रामानंद जी के किस शिष्य का उल्लेख भक्तमाल में नहीं है? तो रामानंद जी का कौन सा शिष्य ऐसा है जिसने वर्णन भक्तमाल में जिसका वर्णन नहीं किया गया है? तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, कृष्णदास। कृष्णदास का वर्णन भक्तमाल में नहीं है। तो रामानंद का शिष्य जो भक्तमाल है उसका वर्णन रामानंद में, सॉरी, रामानंद जी का जो शिष्य है उसका वर्णन भक्तमाल में नहीं है, वह है कृष्णदास। कृष्णदास का वर्णन भक्तमाल में नहीं है। अगला क्वेश्चन है, कविता क्या है? कविता क्या है यह बताना है कि आपको कविता के बारे में बताना है कि कविता क्या होती है। ठीक है, कविता क्या है इसी नाम से एक रचना शुक्ल जी की है, रामचंद्र शुक्ल जी की एक रचना है जिसका नाम जो निबंध विधा की रचना है, जो क्या है निबंध विधा की रचना है। कविता क्या है रामचंद्र शुक्ल जी की। अभी हम यहाँ पर इस रचना की बात नहीं कर रहे हैं, कविता क्या है अभी आपको ये बताना है कि जो कविता हम पढ़ते हैं वह क्या है उसके बारे में बताना है। तो इसके लिए राइट आंसर देखिए, भावों का बंधन युक्त प्रवाह है, भावों का संकुचन है, भावों का स्वच्छंद आवेग है या भावों का आरोह है। तो कविता क्या है इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, भावों का स्वच्छंद आवेग, यानी कि हमारे मन के जो भाव होते हैं वह स्वच्छंद रूप से एक आवेग में बहते हैं, वही कविता है। कविता के द्वारा ही जो लेखक होता है वो अपने मन के भावों को स्वच्छंद रूप से बहने देता है। ठीक है, तो आपके यहाँ पर एक क्वेश्चन यह भी तैयार है कि कविता क्या है, ये एक रचना का नाम भी है जो कि रामचंद्र शुक्ल जी की है और जो विधा है निबंध। अगला क्वेश्चन है, कहू मानवी यदि मैं तुमको तो वैसा संकोच कहाँ कहूँ दानवी तो उसमें है लावण्य की लोच। कहाँ? वन देवी समझूं तो वह होती है भोली भाली, तुम ही बताओ अतः कौन तुम हो रमणी रहस्य वाली। कौन सा अलंकार है यहाँ पर? आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सा अलंकार है। ऑप्शन है संदेह है, भ्रांतिमान है, असंगति है और विभावना है। तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, असंगति। ठीक है, इसमें जो अलंकार है वह असंगति है। असंगति अलंकार इसलिए है क्योंकि ये क्या कह रहा है, कहूँ मानवीय यदि मैं तुमको तो वैसा संकोच कहाँ, अगर वो आपको तुम्हें मानवीय कहूँ तो संकोच कहाँ है, कहूँ दानव तो उसमें है लावण्यता की लोच का। मतलब कि एक जो एक जिसके लिए, जिस सुंदरी के लिए शब्द यूज हो रहा है, अगर वो उसे मानवीय कहता है तो उसमें कहने में संकोच होता है, और अगर दानवी कहता है तो दानव की जैसी उसमें लावण्यता की लोच नहीं है। मतलब कि इन दोनों में असंगति, मेल नहीं खा रहा है, वो जिस तरीके से भी कह रहा है। वन देवी समझूं तो वह होती है भोली भाली, और दूसरा है कि अगर वह उसे वन देवी समझे तो वन देवी भोली भाली होती है। तुम ही बताओ अतः कौन तुम है, तुम हो रमणी रहस्य वाली। तो भोली भाली होती है लेकिन ये रहस्य वाली है, तो इन दोनों में क्या हो रही है, संगति असंगति हो रही है, यानी कि एक दूसरे से मेल नहीं खा रही हैं, इसकी जो विशेषता है, इसलिए इसमें असंगति अलंकार है। अगला क्वेश्चन है, तिथि डालकर लेखन जरूरी होता है। कौन सी विधा होती है जिसमें जब लेखन कार्य किया जाता है तो उसमें तिथि डाली जाती है? तो गजल है, डायरी है, कविता है या फिर उपन्यास है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन बी है डायरी। डायरी में जब लेखन कार्य किया जाता है तो वहाँ पर तिथि डाली जाती है। अगला क्वेश्चन है, कहे कठोर कठोर हर को धनुक कहे या प्राकृत बात, को भजन तो किए सरब संघारी काल। पंक्तियों में भाव है, इस इन पंक्तियों में भाव बताना है कि कौन सा भाव इनमें है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, उग्रता है। अगला क्वेश्चन है, अंतरंग साक्षात्कार कहा जाता है, इनमें से किसको अंतरंग साक्षात्कार साक्षात्कार कहा जाता है? रेडियो नाटक को कहा जाता है, डायरी को कहा जाता है, रिपोर्ताज को कहा जाता है या फिर फीचर को कहा जाता है। तो अंतरंग साक्षात्कार साक्षात्कार कहा जाता है, इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी डायरी को। डायरी जो विधा है इसको अंतरंग साक्षात्कार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, छायावाद एक विशेष प्रकार की भाव पद्धति है। छायावाद एक विशेष प्रकार की भाव पद्धति है, जीवन के प्रति एक विशेष भावात्मक दृष्टिकोण है, यह विचार किसके हैं? तो आपको यह विचार बताने हैं किसके द्वारा यह विचार दिया गया है कि छायावाद जो है एक विशेष विशेष प्रकार की भाव पद्धति है, जीवन के प्रति एक विशेष भावात्मक दृष्टिकोण है, यह विचार किसके द्वारा दिया गया है?
ऑप्शन है शुक्ल जी के द्वारा, डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा, महादेवी वर्मा के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन बी है, डॉक्टर नगेंद्र का यह कथन है, यह विचार है कि छायावाद एक विशेष प्रकार की भाव पद्धति है और जीवन के प्रति एक विशेष भावात्मक दृष्टिकोण है। अगला क्वेश्चन है, द्विवेदी युग के किस कवि को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया? तो कौन से ऐसे सदस्य हैं, ऐसे कवि हैं द्विवेदी युग में जो कि राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी मनोनीत हुए हैं? इसके लिए ऑप्शन महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, हरिऔध हैं, रत्नाकर हैं या गुप्त हैं। और राइट आंसर है ऑप्शन डी गुप्त, मैथिली शरण गुप्त। गुप्त का मतलब है मैथिली शरण गुप्त। जो मैथिली शरण गुप्त जी थे, मैथिली शरण गुप्त, यह राज्यसभा के सदस्य भी मनोनीत हुए थे। अगला क्वेश्चन है कि चींटी से लेकर हाथी पर्यंत पशु, भिक्षुक से लेकर राजा पर्यंत मनुष्य, अनंत आकाश, अनंत पृथ्वी, अनंत पर्वत सभी पर कविता हो सकती है। यह कथन किसका है? इस कथन को बताना है, चींटी से लेकर हाथी पर्यंत पशु और भिक्षुक से लेकर राजा पर्यंत मनुष्य, अनंत आकाश, अनंत पृथ्वी, अनंत पर्वत सभी पर कविता हो सकती है। यह कथन किसका है? ऑप्शन है शुक्ल जी का, महावीर प्रसाद द्विवेदी का, नगेंद्र का, हजारी प्रसाद द्विवेदी का। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है महावीर प्रसाद द्विवेदी। यह कथन है महावीर प्रसाद द्विवेदी का। ठीक है, तो यहाँ पर इसी क्वेश्चन के साथ ये वीडियो हमारी यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। I hope कि ये क्वेश्चन आपकी तैयारी को बेहतर बनाने में काफ़ी आपके लिए यूजफुल होंगे। तो चलिए हम मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पर डेली नई वीडियोज़ मिलती हैं। ठीक है, और अगर आप उत्तराखंड एलटी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। और साथ ही अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस बात का भी ध्यान देना है कि आप हिंदी साहित्य के अतिरिक्त संस्कृत के शायद चौदह क्वेश्चन उसमें लगभग आते हैं, वह भी तैयार करेंगे। और उसी के साथ बीस के आसपास क्वेश्चन हिंदी, सामान्य हिंदी के आते हैं, वह तैयार करेंगे। और तीस क्वेश्चन तो पेडागोजी वाले आते हैं, वह तैयार होते करेंगे। और उसके अतिरिक्त जो क्वेश्चन बचेंगे वो हिंदी साहित्य से आएँगे। और एन सी ई आर टी का भी ज़रूर पढ़ें। और मेरी कोशिश रहेगी कि मैं अपनी वीडियोस में एन सी ई आर टी से रिलेटेड क्वेश्चन भी लेके आऊँगी, ठीक है, जिससे कि आपको भी हेल्प मिले, आपको बहुत ज़्यादा ढूंढना ना पड़े, ठीक है, मटेरियल आपको आसानी से उपलब्ध हो जाए। तो चलिए इसी के साथ हमारी यह क्लास यहीं पर एंड होती है। धन्यवाद।